हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल महान सर में। और दोस्तों आज हम पढ़ेंगे पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। कल हमने Yojana Ayog के बारे में जाना था और पंचवर्षीय जो yojnayen थीं, Yojana Ayog ही पंचवर्षीय योजनाओं को लेकर आता है, इसीलिए हमने कल जो पढ़ा था वो पंचवर्षीय योजना जो थी उससे संबंधित जो आयोग था Yojana Ayog, उसको पढ़ा था। और उस Yojana Ayog का जो इतिहास था वो भी हमने देखा था। पंचवर्षीय योजना का जो इतिहास था वो हमने देखा था। आज हम पढ़ेंगे पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में, जैसे कि पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना, तीसरी पंचवर्षीय योजना, इस तरीके से हम पढ़ेंगे। अब इसकी एक क्लास ये होगी, एक और होगी, दो क्लासों में, मतलब तीन क्लासों में ये पूरा आपका क्या है कंप्लीट हो जाएगा। वैसे तो मैं दो ही में करने को था, लेकिन कल मैं डाटा बना रहा था तो डाटा मतलब स्लाइडें पता नहीं क्या हुआ कि वो डिलीट हो गई अचानक और मुझे फिर से बनानी पड़ी, तो बहुत मेहनत करनी पड़ी, तो अब वो सब तो नहीं बन पाई, तो करीब छः सात स्लाइडें बन गई, मतलब कि छः सात पंचवर्षीय yojnayen मेरी तैयार हो गई। तो आज मैं वो पढ़ा देता हूँ, कल और बना के दूसरी पढ़ा दूँगा। तो स्टार्टिंग करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हमारी जो इतिहास की क्लासें हैं और भूगोल की क्लासें हैं वो हमारी कंप्लीट हैं। जैसे कि ये संपूर्ण आपकी क्या है, संपूर्ण भारतीय इतिहास कंप्लीट हो चुका है, उसकी मैराथन क्लासें भी कंप्लीट हैं, जैसे कि एंशिएंट हिस्ट्री की अलग है, मिडाइवल की अलग है और मॉडर्न की अलग अलग आपकी मैराथन क्लास बनी हुई हैं, तो ये भी आप देख सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त क्लासें हैं। ऐसे ही हमने संपूर्ण जो भूगोल है उसकी भी क्लासें कंप्लीट हैं और उसकी मैराथन क्लास भी बना दी हैं, तो इनको भी आप देख सकते हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी की भी मैराथन क्लास आपकी बनी हुई है, इनको भी आप देख सकते हैं और ज़रूर देखिए जाके, मैं तो कहता हूँ। और ये पॉलिटी बिल्कुल भी ना छोड़ें, इसको ज़रूर देखें जाके, बहुत अच्छी क्लासें हैं, इनको ज़रूर आप लोग देखें जाके, बहुत अच्छी क्लासें हैं। और कल हमने ये पढ़ा था Yojana Ayog के बारे में, अब हम पढ़ेंगे योजनाओं के बारे में। तो आज हमको जो पढ़ना है ना वो क्या पढ़ना है, पंचवर्षीय योजना। कौन सी योजना पढ़नी है हमको? पंचवर्षीय योजना पढ़नी है। और वो हमारी कौन सी योजना है, ये वाली आपकी योजना है। कहाँ कहाँ पे है, कहाँ निकल गई, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये रही आपकी क्या है, ये आपको पढ़ना है। आज की क्लास में हम यहाँ से स्टार्टिंग करते हैं पंचवर्षीय योजनाओं से। और कहाँ से स्टार्टिंग करेंगे, ये यहाँ से करेंगे, यानी कि पहली पंचवर्षीय योजना हम आज पढ़ेंगे। पहली पंचवर्षीय योजना को हम पढ़ेंगे, ये वाली। तो आगे बढ़ते हैं। ये तो एक थंबनेल मतलब था, इसके आगे की क्लास है। ये देखिए क्या है, पंचवर्षीय योजना।
कब आई Yojana Ayog? मैंने बताया था आपका कब बना था, आपका बना था पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को। और जो Yojana Ayog था वो योजनाओं के ही लिए आया था, योजनाओं का निर्माण करने के लिए ही आया था। और एक योजना कितने ईयर की होती थी, हम फाइव ईयर Plan बोलते हैं इसको, तो ये पाँच साल की होती थी। जैसे कि इसका योजना का जो कार्यकाल था वो एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से स्टार्ट हुआ था और इकतीस मार्च उन्नीस सौ छप्पन को पहली योजना का कार्यकाल समाप्त होता है। तो एक अप्रैल से स्टार्ट होता था और इकतीस मार्च को इसका क्या है, कार्यकाल समाप्त होता था। तो देखिए पहली योजना हम जो लाए थे, प्रथम जो पंचवर्षीय योजना लाए थे उसके बारे में समझेंगे। और मैं आपसे वादा करता हूं कि अगर आपने कहीं भी पढ़ रखा है ना तो इतनी डिटेल में और इतने अच्छे से नहीं पढ़ा होगा। बहुत सारे फैक्ट हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत अच्छे से मैं आपको क्लियर कराऊंगा। तो देखिए इसका कार्यकाल आपका कितना है, देखिए कार्यकाल यहाँ पे देखिए क्या है, कार्यकाल आपका उन्नीस सौ इक्यावन से लेके उन्नीस सौ छप्पन तक रहने वाला है। और इसका जो मॉडल था, मॉडल बहुत पूछे जाते हैं कि किस योजना का कौन सा मॉडल था, तो इसका जो मॉडल था वो हैराड डोमर मॉडल पे आधारित थी। ये सर मॉडल क्या होता है, जिससे कि कोई एक व्यक्ति आता है और वो कहता है आपको ये जो योजना है ना ये इस तरह से लागू करनी चाहिए, एक पूरा खाका बना के देता है आपको, ये चीज़ यहाँ पे करनी चाहिए और इसके लिए ये चीज़ करनी चाहिए। तो एक मॉडल, एक प्रारूप बना के देता है और जो भी व्यक्ति वो देता था ना उसी के नाम पे उस मॉडल का नाम रख दिया जाता था। तो ये हैराड डोमर मॉडल था। हैराड डोमर एक व्यक्ति थे, इन्होंने योजना को बताया था कि आप इस तरह से इसको लागू कीजिए। और इसकी जो विकास दर रखी थी ना वो आपकी कितनी रखी थी, टू पॉइंट वन रखी थी कि हम जो भी हमारे पास अभी मौजूद है इससे हम two point one extra achieve कर लेंगे, ऐसा हमने रखा था, ऐसा हमने लक्ष्य रखा था, विकास दर हमने रखा था। लेकिन हमको क्या हुआ, हमने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और हमने उसको प्राप्त किया, क्या किया हमने उसमें क्या है तीन पॉइंट सिक्स परसेंट तक हमने क्या किया, अचीव कर लिया। मतलब हमने बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति में आई, यानी कि योजना हमारी क्या रही, एकदम सक्सेसफुल सक्सेसफुल आपकी planning रही, सक्सेसफुल आपकी योजना रही, सफल योजना रही, आप ऐसे बोल सकते हैं। और इसमें इस योजना पे जो काम किया गया था ना, किस पे आधारित थी ये, सीधी सीधी आपको बात है, ये किस पे मेन चीज़ किस पे ध्यान दिया गया था। जो पहली योजना थी ना, ये जो five first five year planning थी ना, इसमें कृषि एवं सिंचाई परियोजनाओं पर ध्यान दिया गया था। मतलब उस टाइम पे हमारी कृषि व्यवस्था बहुत पिछड़े लेवल की थी, और वो क्यों थी, क्योंकि हमारे पास सिंचाई के लिए कुछ इंतजाम नहीं थे अच्छे, तो सिंचाई के लिए हमने वो परियोजनाएं बनाई और कृषि को बेहतर बनाने का प्रयास किया। तो कृषि पे आधारित थी हमारी ये पहली पंचवर्षीय योजना, जिसके लिए क्या है प्रमुख कार्य कुछ किए गए, जैसे कि भाखड़ा नांगल बांध बनाया गया, दामोदर घाटी नदी परियोजना को बनाया गया और हीराकुंड बांध, ये ऐसी परियोजनाओं का निर्माण किया गया। इन्हीं परियोजनाओं से सिंचाई के लिए जल की आपूर्ति हुई, जल की प्राप्ति हुई और कृषि को एक बेहतर आयाम मिला जाके। और इन योजनाओं को, ये जो परियोजनाएं चलाई गई, ये जो परियोजनाएं आपकी स्टार्ट की गई, भाखड़ा नांगल, दामोदर, हीराकुंड, इन्हें नेहरू जी ने क्या कहा था? नेहरू जी ने इन्हें कहा था, नेहरू जी ने इन्हें आधुनिक मंदिर की संज्ञा दी। क्या कहा? ये yojnayen नहीं बल्कि आधुनिक मंदिर हैं। क्या है? आधुनिक मंदिर, इनको नेहरू जी ने बोला था, क्योंकि कृषि के लिए एकदम बहुत परफेक्ट इन्होंने काम किया था। और इन्होंने जो लक्ष्य रखा था, देखिए ये फोकस किस पे था? फोकस था हमारा कृषि पे और सिंचाई पे, लेकिन हमारा लक्ष्य क्या था? खाद्यान्न आत्मनिर्भरता की प्राप्ति करना था। हमको खाद्यान्न जो फूड है ना, हमारे पास गरीबी, भुखमरी जैसी समस्याएं उस टाइम पे हुआ करती थी, तो हमारा पहला कर्तव्य ये था कि हम खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बने। मतलब हमको कहीं से एक्सपोर्ट, हमको कहीं से मतलब इंपोर्ट ना करना पड़े, हमको कहीं बाहर से मंगाना ना पड़े, अपने लिए गल्ला, अपने लिए चावल, अपने लिए जो भी है वो हमें बाहर से ना लेना पड़े, अमेरिका या ब्रिटेन या अन्य देशों से ना लेना पड़े, हमको अपने ही देश में वो सारी चीज़ें डेवलप करनी है। तो हमारा लक्ष्य क्या था? खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता प्राप्ति करना। और ये लक्ष्य आपका हर योजना में रहेगा, मैं आपसे सीधे कहता हूँ, लक्ष्य आपका ये एक आत्मनिर्भरता प्राप्त करना सारी योजनाओं में आपका रहने वाला है। अब क्या हुआ, दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को एक कार्यक्रम भी चलाया गया। इसके अंतर्गत क्या चलाया गया? सामुदायिक विकास कार्यक्रम, जिसको बोलते हैं कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम भी चलाया था। क्यों चलाया था? हर एक कम्युनिटी का डेवलप करना था, हर एक जो समुदाय था उसका विकास करने के लिए एक पूरा क्या बनाया गया, एक डिपार्टमेंट, एक कार्यक्रम चलाया गया। क्या चलाया गया दोस्तों? ये चलाया गया सामुदायिक विकास कार्यक्रम। और ये किसके सहयोग से दोस्तों? ये यू एस ए के सहयोग से चलाया गया था, यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के सहयोग से इसको लॉन्च किया गया था। कब? दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन। दो अक्टूबर ही क्यों? गांधी जी का जन्मदिन होता है, इसीलिए उस दिन इसको लागू किया गया था। तो ये आपकी क्या थी? प्रथम पंचवर्षीय योजना थी, जिससे जुड़े मैंने सारे आपको फैक्ट आपको बताए हैं। अब हम बढ़ते हैं अपनी दूसरी पंचवर्षीय योजना की तरफ। दूसरी पंचवर्षीय योजना आती है, ये जब सक्सेसफुल हो जाती है तो हमारी दूसरी पंचवर्षीय योजना आती है। और दूसरी पंचवर्षीय योजना का जो टाइम रहता है ना, वो उन्नीस सौ छप्पन से लेके उन्नीस सौ इकसठ तक रहता है। कब रहता है दोस्तों? उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक इसका क्या रहता है, टाइम पीरियड आपका रहता है। ये किस मॉडल पे थी सर? ये सर थी पीसी महालनोबिस मॉडल। ये पीसी महालनोबिस मॉडल क्या है? ये एक व्यक्ति का नाम है और इनका नाम मैं पीछे भी जिक्र कर चुका हूँ, जब मैंने राष्ट्रीय आय वगैरह को पढ़ाया होगा तो मैंने इनका जिक्र किया ही होगा। तो ये पीसी महालनोबिस एक व्यक्ति थे इन्हीं के आधार पे एक मॉडल तैयार किया गया। इन्हीं की बात को लेके इन्होंने मतलब एक मॉडल तैयार किया जिसको पीसी महा महालनोबिस मॉडल कहा गया। इन्होंने जो विकास दर रखी थी, पिछली बार रखा था तो दो पॉइंट वन और तीन पॉइंट छह प्राप्त किया, तो कहा चलो थोड़ा बढ़ा के रखते हैं, अब तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस भी आ गया है ना। तो इन्होंने जो लक्ष्य क्या था वो रख दिया चार पॉइंट पाँच का लक्ष्य रख दिया और हमको प्राप्ति कितनी हुई चार पॉइंट दो, मतलब थोड़ा सा हम कम रह गए। हालांकि हमने जितना लक्ष्य रखा प्राप्त कर ही लिया, लगभग लगभग थोड़ा सा बस चूक गए, एक आध नंबर से हम चूक गए। तो अच्छी योजना रही ये भी। और इस योजना में जो आपकी राष्ट्रीय आय थी ना उसमें पच्चीस परसेंट तक की वृद्धि हुई थी। जो राष्ट्रीय आय थी ना, देखिए जो लक्ष्य था वो तो कम हुआ प्राप्त, लेकिन जो राष्ट्रीय आय थी ना उसमें वृद्धि हुई थी, उसमें पच्चीस परसेंट तक की क्या हुई थी, वृद्धि हुई थी राष्ट्रीय आय में। ले और इसमें जो हमारा फोकस था ना दोस्तों वो किस पे था, वो हमारा उद्योग और किस पे था, खनिज पे था। पहले हमारा कृषि पे था और फिर हमारा किस पे आ गया, उद्योग और खनिज पे। कहा कृषि में तो हमने अच्छी खासी सफलता प्राप्त की थी ना पिछली बार, ये yojnayen वगैरह लगाई दी हैं, भाखड़ा नांगल दामोदर। तो अब हम क्या करते हैं, उद्योग धंधों पे ध्यान देते हैं, खनिज पे ध्यान देते हैं। तो इसके लिए क्या किया गया, तीन प्रमुख लौह इस्पात कारखाने खोले गए। एक तो आपका भिलाई में खोला गया, भिलाई भिलाई आपका कहाँ पे है, छत्तीसगढ़ में है, और ये रूस के सहयोग से खोला गया था। किसके, रूस के सहयोग से खोला गया था। एक दुर्गापुर में जो कि वेस्ट बंगाल में है, और ये यू के यानी कि ब्रिटेन की सहायता से आपका खोला गया था। और एक आपका राउरकेला यानी कि उड़ीसा में, और ये जर्मनी की सहायता से खोला गया था। तो तीन प्रमुख लौह इस्पात कारखाने स्थापित किए गए इस दूसरी पंचवर्षीय योजना में। और इसी योजना में एक प्रोग्राम चलाया गया था। क्या चलाया गया था उन्नीस सौ छप्पन में, खादी एवं क्या प्रोग्राम मतलब नहीं चलाया गया, एक आयोग की स्थापना की गई जिसका नाम है खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग। क्या नाम है दोस्तों, खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग। और इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो कहाँ पे है, मुंबई में है। तो इस आयोग की स्थापना की गई उन्नीस सौ छप्पन में, तो ये आपको याद रखना है। अब हम आते हैं अगली योजना पे, और हमारी अगली योजना क्या है, अगली योजना हमारी ये है, कौन सी है, तीसरी पंचवर्षीय योजना। ये तीसरी पंचवर्षीय योजना थर्ड five year planning, इसका कार्यकाल देखते हैं दोस्तों। इसका जो कार्यकाल है दोस्तों वो क्या है, उन्नीस सौ इकसठ से लेके उन्नीस सौ छियासठ तक इसका क्या रहता है, कार्यकाल रहता है। और इसका जो मॉडल था दोस्तों वो क्या था, सुखमय चक्रवर्ती मॉडल। क्या नाम था इसका मॉडल का, सुखमय चक्रवर्ती मॉडल। ये मॉडल बहुत पूछे जाते हैं, इनका आप क्या है जरूर याद रखें। लक्ष्य भले ही भूल जाएं कि ये कितना प्राप्त किया था और कितना मतलब रखा था, लेकिन मॉडल याद रहना चाहिए और उद्देश्य क्या था उनका, फोकस किस चीज़ पर रहा था, ये जरूर आपको याद रखना है, ठीक है।
तो इसमें लक्ष्य आपका कितना रखा था दोस्तों, पाँच पॉइंट छह इन्होंने लक्ष्य रखा था और प्राप्त कितना किया, दो पॉइंट चार, यानी कि ये योजना असफल हो गई थी, धराशायी हो गई थी। क्यों? क्योंकि लक्ष्य बहुत कम प्राप्त हुआ और लक्ष्य हमने रखा बहुत ज़्यादा था। और इसमें जो फोकस था ना वो कृषि प्लस उद्योग दोनों पे था। क्यों? क्योंकि पहली योजना में हमने कृषि पे ध्यान दिया, दूसरी में उद्योग पे ध्यान दिया, तो देखा कृषि पिछड़ रही है तो कहा चलो दोनों ही पे फोकस करते हैं। जब दोनों ही पे फोकस किया तो दोनों ही काम खराब हो गए। क्या हो गया, दोनों पे फोकस किया ना तो दोनों ही काम खराब हो गए। हालांकि इस पे किस पे ध्यान दिया गया, कृषि और उद्योग दोनों पे इसका क्या किया गया, ध्यान दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है। अब इसमें जो प्रमुख कार्य किए गए उनको आप जरूर पढ़ लीजिए। जैसे कि इसमें जो कार्य किए गए वो क्या कार्य हैं, एक तो उन्नीस सौ चौंसठ में बोकारो, बोकारो क्या है, एक जगह है झारखंड में, वहाँ पे एक लौह इस्पात कारखाना खोला गया। कब? उन्नीस सौ चौंसठ में ये कारखाना खोला गया, रूस के सहयोग से खोला गया था। और एक जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ को क्या हुआ था, I D B I bank की स्थापना हुई थी, जिसका मुख्यालय आपका कहाँ पे, मुंबई में है। और ये हम पढ़ भी चुके हैं पीछे, लेकिन हम योजना पढ़ रहे हैं तो योजना में जो भी रिलेटेड फैक्ट हैं उनको हम पढ़ लेते हैं। और क्या किया दोस्तों, इसमें आपका क्या हुआ, एक जुलाई क्या है उन्नीस सौ चौंसठ को आपकी I D B I की स्थापना होती है और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। और चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ क्या है, चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का स्थापना किया जाता है। क्या है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना होती है, यानी कि भारतीय खाद्य निगम की स्थापना की जाती है। और इसका जो एक्ट आता है वो उन्नीस सौ चौंसठ में आता है। एक्ट आता है उन्नीस सौ चौंसठ में, यानी कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का जो अधिनियम आता है वो उन्नीस सौ चौंसठ में आता है और इसकी स्थापना होती है चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है दोस्तों, भारतीय खाद्य निगम का दिल्ली में है। क्या काम करता है, अनाज का, अनाज के ऊपर काम करता है, अनाज का बफर स्टॉक जमा करना, यानी कि देश में कभी भी अनाज के लिए कोई भी आ, पर, कुछ भी ऐसी समस्या आती है ना तो क्या करते हैं, ये बफर स्टॉक को जमा करता है। कभी भी कोई समस्या आ जाए, आपकी बाढ़ है, ऐसे सूखा जैसी समस्याएं आ जाएं, तो ये बफर स्टॉक इसको क्या है, निपटने में काम आएगा। इसके लिए ये काम करता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। और यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनता है कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी, तो चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को हुई थी। हालांकि इसका अपडेटेड वर्जन दो हज़ार तेरह में भी आया था। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को जो एक अपडेट किया गया था वो आपका दो हज़ार तेरह में इस बिल को संशोधित किया गया था, इस अधिनियम को संशोधित किया गया था। अब उन्नीस सौ पैंसठ में ही एक और चीज़ आती है, कृषि कीमत आयोग। एक और आयोग की स्थापना होती है, कृषि कीमत आयोग की, और इसी का नाम बदल के क्या कर दिया जाता है, उन्नीस सौ पचासी में सी ए सी पी कर दिया जाता है। Sir C A C P क्या है, समझ में नहीं आया।
समझाते हैं दोस्तों, उन्नीस सौ पैंसठ में कृषि कीमत आयोग था, उन्नीस सौ पचासी में इसका नाम बदला, क्या रख दिया? कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, यानी कृषि कीमत और मूल्य आयोग इसका नाम रख दिया गया। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग क्या नाम रख दिया गया दोस्तों? Commission for agriculture cost and price, commission for agriculture cost and price ये नाम रख दिया गया। सी एस ई पी का यही मतलब होता है। और ये क्या है, ये किसके अधीन है? ये कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के अधीन काम करता है। ये जो सी एस ई पी है यानी कृषि कीमत आयोग है या कृषि लागत एवं मूल्य आयोग है, ये कृषि कीमत एवं मूल्य आयोग है, इसको क्या किया गया? कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के अधीन रखा गया। कार्य क्या है दोस्तों इसका? एम एस पी जो होता है ना, एम एस पी आपने सुना होगा, तो ये एम एस पी को जारी करता है, एम एस पी की सिफारिश करता है। एम एस पी क्या होता है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य। क्या है? न्यूनतम समर्थन मूल्य आपका क्या होता है? ये आपका एम एस पी होता है। और एम एस पी को जारी कौन करता है दोस्तों? तो भारत सरकार जारी करती है। और वर्तमान में बाईस फसलों के लिए ये दिया जाता है। कितनी फसलों के लिए? बाईस फसलों के लिए वर्तमान में इसे क्या है, दिया जाता है। तो ये आप याद रखना, एम एस पी कितनी फसलों के लिए जारी होता है? बाईस फसलों के लिए जारी होता है। और ये सारी चीज़ें की गई, लेकिन फिर भी हमारी ये योजना क्या रही? असफल रही। क्यों रही असफल? क्योंकि योजना की असफल रही, योजना हमारी असफल रही, इसके कारण क्या थे? उसी टाइम पे हमारा एक चीन से युद्ध हो गया, भारत और चीन युद्ध हो गया उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ पैंसठ में चीन तो लड़ ही रहा था, उधर पाकिस्तान ने भी लगे हाथ कहा अभी अभी हम भी इनसे थोड़ा है कुश्ती लड़ी लेते हैं, तो पाकिस्तान भी आ गया युद्ध लड़ने। उन्नीस सौ पैंसठ में हमने उससे लड़ा, उसको झेला। और उन्नीस सौ छियासठ में क्या हुआ, जब ये दो युद्ध लड़े गए तो हमारे पास क्या है, सारा मामला क्या हो गया, ठप हो गया। कृषि व्यवस्था बहुत ठप, उद्योग बहुत ठप, और हमारे यहाँ क्या पड़ गया, अकाल पड़ गया, कृषि वगैरह सब बाधित हो गई, बहुत भयंकर आपकी क्या हो गई, सूखा अकाल वगैरह पड़ा। तो हमारी योजना क्या हो गई, ठप हो गई। वैसे हमने बड़ा ही अच्छा काम किया था पिछली दो योजनाओं में, तो इसलिए हमने इसका लक्ष्य भी ज़्यादा रखा, लेकिन बहुत अच्छे से हम गिरे, ऐसे पटक खाए ना कि कुछ पूछो ही मत। तो ये योजना क्या हो गई, फेल। अब फिर क्या आई, फिर हमने कहा अब तो योजना तो हमारी ठप हो गई, अब ऐसा करते हैं दो तीन साल क्या करते हैं, हम एक एक साल की योजना लाते हैं और उसको योजना अवकाश का नाम दे दिया। क्या क्या, योजना अवकाश का नाम दिया, मतलब जो योजना थी उसकी तो छुट्टी कर दी हमने पाँच साल के लिए, जो भी है मतलब जैसा भी रहा कि अब हम योजना तो नहीं लाएंगे क्योंकि हमारे पास व्यवस्था नहीं है अभी। तो कहा चलो कुछ तो हम करते हैं, एक एक साल का लक्ष्य रख, रख लेते हैं। तो क्या किया गया, वार्षिक योजना स्टार्ट की गई, जिसमें आपकी एक उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ तक चली, जिसमें हरित क्रांति वगैरह को लाया गया, ग्रीन रेवोल्यूशन को लाया गया। अब जिसको भी ग्रीन रेवोल्यूशन पढ़ना है ना, और मेरे द्वारा अगर पढ़ना है ना ग्रीन रेवोल्यूशन क्या था, हरित क्रांति क्या थी, तो आप जो मैंने ज्योग्राफी पढ़ाई है ना, इंडियन ज्योग्राफी, उसमें आप जो कृषि वाला सेक्टर है, कृषि वाला जो लेक्चर पढ़ा है ना, उसको आप देखिए जाके, बहुत ज़बरदस्त लेवल से मैंने हरित क्रांति को पढ़ाया है। सारी जहाँ पे क्रांतियाँ पढ़ाई है ना, कृषि से संबंधित क्रांतियाँ, कृषि सब कुछ पढ़ाया है ना, वहाँ पे आप देखिएगा हरित क्रांति को मैंने पढ़ा है, एक एक चीज़ को मैंने बताया है, इसका नाम किसने दिया था, विलियम गोल्ड ने दिया था, सारी चीज़ें पढ़ाई हैं, कितने फेज थे वो भी पढ़ाया है। तो ये आप जरूर देखना जाके, उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ और अड़सठ से उनहत्तर, ये तीन साल की हमारी क्या चली, योजना अवकाश हमारी चलाई गई। तो ये क्या रहा, योजना अवकाश रहा था। तो आपको ये सारी बातें आपको क्या है समझ आई होंगी। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगली योजना पे आते हैं। अगली योजना क्या है हमारी, अगली योजना हमारी क्या है, चौथी पंचवर्षीय योजना। ये हमारी क्या है, फोर्थ फाइव year planning है। अब इसको पढ़ते हैं। देखिए तीन साल तक हमने क्या किया, योजना अवकाश चलाया तीन वार्षिक योजनाओं के जरिए। फिर हमने क्या किया, पुनः इसको क्या किया, स्टार्ट किया अपनी चौथी पंचवर्षीय योजना को। कब, उन्नीस सौ उनहत्तर में। उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर तक इसका टाइमिंग रहा। और ये जो योजना आई थी ना, वो किसके मॉडल पे थी, मॉडल क्या था, अशोक रुद्र और एल एस मान्य का ओपन कंसल्टेंसी मॉडल। क्या था, अशोक रुद्र एवं एल एस मान्य का ओपन कंसल्टेंसी कस्ट, कस्ट क्या लिखा है, कंसिस्टेंसी मॉडल। इसको मैंने क्या है लागू किया, मैंने नहीं मतलब हमारी सरकार ने लागू किया। और गाडगिल रणनीति पे ये चलाया गया। मॉडल भी किस रणनीति पे था, गाडगिल रणनीति। एक रणनीति आपका आ जाता है कि एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है, क्या बन जाता है, गाडगिल रणनीति का संबंध किस योजना से है, तो ये गाडगिल का संबंध आपका चौथी पंचवर्षीय योजना से है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि चौथी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पे थी, तो उसमें अगर अशोक रुद्र और एल एस मान्य का कंसिस्टेंसी मॉडल ना दिया हो तो आपको गाडगिल रणनीति का मॉडल जरूर दिया होगा। तो ये भी आप इसको ऑप्शन ले सकते हैं, इसका टिक मार सकते हैं। और इसका जो फिर हमने क्या है लक्ष्य जो हमने रखा ना, लक्ष्य जो हमने रखा दोबारा में, इसका जो लक्ष्य रखा दोस्तों, दोबारा में जो हमने लक्ष्य रखा, फिर से हमने कहा हम रखेंगे उतना ही, हम अपना लक्ष्य उतना ही रखेंगे पाँच पॉइंट छः। लेकिन क्या हुआ, लेकिन हुआ क्या, यहाँ भी हम क्या हो गए, धराशायी हो गए और यहाँ भी हमको क्या है हानि उठानी पड़ी और यहाँ भी हमका क्या हुआ, लक्ष्य की प्राप्ति नहीं कर पाए। और यहाँ पे जो हमने उद्देश्य अपना बनाया था ना, जो हमने अपना उद्देश्य बनाया था हमको क्या करना है, तो वो ये था, स्थायित्व के साथ हमको विकास करना था और आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति करनी थी। मैंने बताया आत्मनिर्भरता आपके साथ साथ चलेगी।
क्या है? स्थायित्व के साथ विकास। मतलब क्या था कि हमने जो भी डेवलपमेंट कर लिया है उसमें से कम नहीं होने देना है विकास को, और आगे की तरफ डेवलप करना है। मतलब जो भी हमने कर लिया है उसको उसको नीचे नहीं जाने देना है, उसको डिक्लाइन नहीं होने देना है, और स्थायित्व के साथ विकास करना है हमको, और आर्थिक निर्भरता की प्राप्ति भी करना है। तो इसमें आधारभूत उद्योगों की भी स्थापना की गई, आधारभूत उद्योग बनाए गए, स्थापित किए गए, ठीक है। चौदह बैंकों का क्या किया गया, राष्ट्रीयकरण किया गया, जिनकी वैल्यू आपकी पचास करोड़ थी। मतलब जिनके पास पचास करोड़ क्या था, उनके पास पचास करोड़ वैल्यू वाली उनके पास क्या थी, क्षमता थी, तो उनका राष्ट्रीयकरण किया गया। ये हमने पढ़ लिया है। और उन्नीस सौ चौहत्तर में पहला भूमिगत नाभिकीय परीक्षण किया गया। क्या किया गया, क्या किया गया दोस्तों? पहला भूमिगत नाभिकीय परीक्षण आपका किया गया उन्नीस सौ कब किया गया? उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया। तो ठीक है सर। और इसका नाम क्या रखा गया? स्माइलिंग बुद्धा। क्या रखा गया? स्माइलिंग बुद्धा इसका नाम रखा गया। और ये कहाँ पे हुआ? पोखरण राजस्थान में। इसको क्या है, ये ये क्या बोलता हूँ, परीक्षण या टेस्ट न्यूक्लियर आपका क्या है, परीक्षण किया गया, ठीक है। और उन्नीस सौ उनहत्तर में ही दोस्तों, उन्नीस सौ उनहत्तर में ही आपका क्या हुआ था, इसरो की स्थापना भी हो गई थी। इसका जिसका हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे, बंगलौर में जिसका हेडक्वार्टर है ना, उसकी स्थापना आपकी कब हो गई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में ही हो गई थी। और इसमें जो कृषि विकास है ना दोस्तों, उस पर क्या किया गया, बाईस परसेंट व्यय किया गया। मतलब जो बजट वगैरह बना होगा ना, उसका बाईस परसेंट व्यय कृषि पे किया गया। और अनुसंधान एवं प्रौद्योगिकी को भी बढ़ावा दिया गया। किसको? रिसर्च एवं टेक्नोलॉजी, रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी को भी बढ़ावा दिया गया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को भी बढ़ावा दिया गया। और इसी में उस टाइम पे कुछ yojnayen आई थी, जैसे कि रोजगार गारंटी योजना आई थी, एजुकेशन गारंटी योजना आई थी। तो ये yojnayen भी आपकी क्या की गई थी, शुरू की गई थी। और उन्नीस सौ सत्तर में ही आपका क्या हुआ था, दुग्ध क्रांति आई थी, जिसे हमने श्वेत क्रांति का नाम दिया था, ऑपरेशन फ्लड का नाम दिया था, अलग अलग नाम दिए थे, श्वेत क्रांति, दुग्ध क्रांति, ऑपरेशन फ्लड, ये हमने अलग अलग उसको नाम दिए थे। और ये मैंने इंग्लिश में भी लिख रखा है, milk revolution, white revolution, operation flood. और इसके जो जनक थे दोस्तों ना, ये दुग्ध क्रांति के जो जनक थे वो डॉक्टर वर्गीस कुरियन थे। और ये वही डॉक्टर वर्गीस कुरियन हैं जिन्होंने जो एन डी डी बी है ना, national development national dairy development board जो स्थापित हुआ था ना, ये कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में। ये कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था। तो इसको भी आप याद रखना, उन्नीस सौ पैंसठ में क्या हुआ था, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना हुई थी। और इनका संबंध किनसे? डॉक्टर वर्गीस कुरियन से, इसीलिए हम इसको यहाँ पे पढ़ रहे हैं। वैसे ये तीसरी योजना का काम था, लेकिन हम यहाँ पे इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इसका रिलेशन है डॉक्टर वर्गीस कुरियन से। क्यों? ये इसके क्या थे, ये इसके क्या थे, अध्यक्ष थे इस नेशनल डेवलपमेंट नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के, यानी कि एन डी डी बी के ये अध्यक्ष थे। इसकी हिंदी क्या है दोस्तों? राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। ये कब आया था? सोलह जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ को इसकी स्थापना की गई थी। सोलह जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ को इस एन डी डी बी की स्थापना की गई। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों कहाँ पे? आनंद, गुजरात। कहाँ पे? जो गुजरात है वहाँ पे एक जगह है आनंद, तो वहाँ पे इसका क्या है, हेडक्वार्टर है। और उस टाइम पे जो पी एम थे जिनके कार्यकाल में इसको स्थापित किया गया था वो थे आपके लाल बहादुर शास्त्री। और ये नेशनल डेयरी डेवलपमेंट वही है जो आप आज अमूल दूध देखते हैं ना, जो अमूल दूध है ना वो कहाँ से आता है? वो इसी मतलब डेयरी डेवलपमेंट का ही एक उत्पाद है। तो ये आप जानते ही हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगली योजना पे आते हैं। अगली योजना को पढ़ते हैं। अगली योजना क्या है हमारी? पांचवी पंचवर्षीय योजना, यानी कि five fifth five year planning. Fifth five year planning को पढ़ते हैं। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना जो है ना दोस्तों, ये आपकी उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके उन्नीस सौ उनासी तक की रही थी। इसका टाइम पीरियड पाँच साल का, जो कि चौहत्तर से उनासी तक रखा गया। लेकिन ये योजना उन्नीस सौ अठहत्तर तक ही चली, एक साल पहले ही ठप हो गई थी। क्यों हुई थी वो भी बात करेंगे। और इसका जो मॉडल था वो डी पी धर मॉडल था और ये एक निवेश मॉडल था। क्या था? डी पी धर निवेश मॉडल, इन्वेस्टमेंट मॉडल था ये। तो ये पांचवी पंचवर्षीय योजना डी पी धर निवेश मॉडल पे आधारित थी। और यहाँ पे जो लक्ष्य रखा गया वो आपका चार पॉइंट चार और प्राप्त हमने किया चार पॉइंट आठ, यानी योजना सक्सेसफुल हमने रखी थी अपनी। हालांकि ये बंद तो हो ही गई थी अठहत्तर में, लेकिन फिर भी हमने योजना को बहुत अच्छे से क्या है परफॉर्म किया था। और इसमें जो क्या बोलता हूँ मैं, उद्देश्य रखा गया ना, इसका उद्देश्य बोल लीजिए, लक्ष्य बोल लीजिए, फोकस बोल लीजिए, क्या था? गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता। गरीबी निर्मूलन और आत्मनिर्भरता इसका लक्ष्य रखा गया। और क्या कहा गया? गरीबी हटाओ, पी एम इंदिरा गांधी के द्वारा नारा दिया गया, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। और ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि गरीबी हटाओ का नारा किस योजना में दिया गया था। हालांकि ये, ये नारा आपका छठी पंचवर्षीय योजना में भी दिया जाता है, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा ना तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का ही नाम आप बोलेंगे। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में क्या किया गया? गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। और यहीं पे इसी योजना के अंतर्गत आपका क्या किया गया था? इसी योजना के अंतर्गत बीस सूत्री कार्यक्रम चलाया गया था। बीस सूत्री कार्यक्रम आया था, बीस सूत्री कार्यक्रम की मांग की गई थी, जिसको बाद में एक अप्रैल दो हज़ार सात में लागू किया गया। कब लागू किया? दो हज़ार सात में इसको लागू किया था। लेकिन ये जो कार्यक्रम था, ये जो सूत्री कार्यक्रम था, ये उन्नीस सौ पचहत्तर में ही आ गया था।
और इसी टाइम पे एक और कार्यक्रम चलाया गया था। क्या चलाया गया था? न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम क्या है sir? Minimum requirement pro, programme, minimum requirement programme आपका चलाया गया था, जिसमें कहा गया था, इसमें मिनिमम रिक्वायरमेंट प्रोग्राम में क्या कहा गया था कि हमको कम से कम ये चीज़ें तो चाहिए ही चाहिए, जैसे कि हमको प्राथमिक शिक्षा तो चाहिए ही चाहिए, हमको स्वास्थ्य सुविधाएं चाहिए चाहिए, हमको पेयजल चाहिए, हमको ग्रामीण सड़कें बनानी है, हमको ग्रामीण विद्युतीकरण करना है, लाइट इलेक्ट्रिफिकेशन इलेक्ट्रिफिकेशन करना है, लाइटीकरण करना है आपका कहाँ पे? गांव में। तो ये न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम था। इसमें बेसिक चीज़ों को बिल्कुल रखा गया था जो जो ज़रूरत ही थी। और क्या किया गया था, उन्नीस सौ सतहत्तर में अंत्योदय कार्यक्रम चलाया गया था, जो मैंने बताया था जब गरीबी वगैरह पढ़ा रहा था तो मैंने बताया था अंत्योदय कार्यक्रम। ये क्यों चलाया गया था? रोजगार देने के लिए, ताकि गरीबी को कम किया जा सके। काम के बदले अनाज योजना आई थी, भुखमरी गरीबी जैसी समस्याओं से निपटने के लिए काम के बदले अनाज योजना। क्यों? लोगों के पास क्या था, बहुत मतलब लोग बहुत बड़ी भुखमरी में थे, उनके पास खाने को नहीं था, तो काम के बदले मतलब पैसा नहीं, सरकार ने कहा काम के बदले हम आपको अनाज देंगे, काम करिए अनाज देंगे, काम करिए अनाज देंगे। तो ऐसी योजना आपकी चलाई गई थी। और पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को राष्ट्रीय आपातकाल भी लगाया गया था। राष्ट्रीय आपातकाल भी लगाया गया था पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को, इमरजेंसी लगाई गई थी, क्योंकि बहुत सारी समस्याएं खराब हो गई थी, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था, नसबंदी वगैरह बहुत सारे ऐसे काम किए गए थे इंदिरा गांधी की सरकार में, तो बहुत प्रॉब्लम्स आई थी, इसीलिए वहाँ पे राष्ट्रीय आपातकाल भी लगा था। और ये क्यों लगा था? आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर लगाया गया था। और इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर को ये क्या है, ख़त्म हुआ था और इक्कीस माह तक चला था। कब चला था? इक्कीस माह तक चला था। और उस समय पे जो हमारे राष्ट्रपति थे वो फखरुद्दीन अली अहमद थे, तो इनको आप याद रखना। और उन्नीस सौ सतहत्तर में क्या हुआ, जनता पार्टी की सरकार बनी, चुनाव होते हैं उन्नीस सौ सतहत्तर में, क्योंकि यहाँ पे मामला बहुत ख़राब हो गया था। ये क्या हुआ था, आपातकाल वगैरह हुआ था ना, तो लोग बहुत परेशान हुए थे, और इसीलिए उस टाइम पे जब चुनाव हुए तो क्या हुआ, जनता पार्टी की सरकार बनी। और जनता पार्टी की सरकार बनी तो पी एम बने मोरारजी देसाई, पी एम बनते हैं। और उन्नीस सौ अठहत्तर में ये योजना क्या हो गई थी, जो फाइव आपकी फाइव ईयर प्लानिंग थी ना, वो आपकी क्या हो गई थी, समाप्त हो गई थी। क्या हो गई थी, पांचवी पंचवर्षीय योजना आपकी समाप्त कर दी गई थी उन्नीस सौ अठहत्तर में। इसीलिए की गई थी क्योंकि ये आपातकाल वगैरह लगे थे ना, और जनता पार्टी जीत गई थी, तो अब तो खत्म होना ही था। फिर आपकी क्या लाई गई थी, अनवरत योजना लाई गई थी। अनवरत योजना बोले तो आपकी उन्नीस सौ अठहत्तर से अस्सी तक दो और yojnayen लाई गई थी एक एक साल की। और इसको जो मतलब काम किया था अनवरत योजना पे, वो लागू करने का काम किया था डी टी लकड़वाला ने। और मॉडल किसने दिया था, गुन्नार मिर्डाल मॉडल। तो जो गुन्नार मिर्डाल मॉडल है ना, एक आपका मॉडल आपका क्या है, एक आपका मैंने अभी पीछे एक मॉडल बताया था एक, जिसका नाम मैंने क्या बताया था, गाडगिल रणनीति, वो तो आपका चौथी पंचवर्षीय योजना से संबंधित था। और जो आपका गुन्नार आपका मिर्डाल मॉडल है ना, वो पांचवी पंचवर्षीय योजना से संबंधित है। और गुन्नार मिर्डाल एक वो व्यक्ति हैं जिन्होंने एक पुस्तक लिखी है एशियन ड्रामा। क्या लिखा है? The Asian drama book इनकी है गुन्नार मिर्डाल साहब की, तो इसको आप याद रखना। और क्या बोलता हूँ, फिर आपके चुनाव होते हैं आपके उन्नीस सौ उन्नीस सौ अस्सी में फिर से आपके क्या होता है, चुनाव होते हैं। और फिर से जब चुनाव होते हैं तो क्या होता है, इंदिरा गांधी क्या होती है, फिर से आपकी क्या बन जाती हैं, पी एम बन जाती हैं। जब ये पी एम बनती हैं तो क्या होता है, तो फिर से ये तो फिर से ये सरकार में आती हैं। अब जब फिर से ये सरकार में आएगी तो फिर से क्या होगी, yojnayen चलाई जाएंगी। तो फिर अब आते हैं हम अपनी अगली योजना पे, छठी पंचवर्षीय योजना पे, यानी कि सिक्स्थ Five Year Planning. क्या होता है, फिर से हमारी क्या आ गई, इंदिरा गांधी आ गई हैं अपने शासन में। योजना को चलाया गया उन्नीस सौ अस्सी से पचासी तक चलाया गया, कार्यकाल रखा उन्नीस सौ अस्सी से पचासी तक। मॉडल क्या था, लियोन्टिफ का आगत निर्गत मॉडल, इनपुट आउटपुट मॉडल। क्या था, लियोन्टिफ का इनपुट आउटपुट मॉडल था। लक्ष्य रखा हमने पाँच पॉइंट दो, प्राप्त किया हमने पॉइंट पाँच पाँच पॉइंट छः हमने प्राप्त कर लिया। उद्देश्य क्या था, गरीबी उन्मूलन और रोजगार में वृद्धि। इसमें भी आपका क्या था, गरीबी को हटाना था और रोजगार में वृद्धि करना था। तकनीकी व आधुनिकीकरण करता था, तकनीक जो होती है ना, टेक्नोलॉजी होता है ना, उसका मॉडर्नाइजेशन करना था, उसका आधुनिकीकरण करना था। सामाजिक व आर्थिक विकास करना था हमको, सोशल और आपका क्या है, इकोनॉमिक, सोशल सोशल और इकोनॉमिक हमको क्या करना था, विकास करना था, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हमको करना था। औद्योगिक अवसंरचना का विकास करना था, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आपका करना था। तो ये भी आपको, ये सारी चीज़ें, सारे फैक्ट आपको पता होना चाहिए। और रोजगार के लिए कुछ कार्यक्रम चलाए इन्होंने। क्या चलाया था, एक तो इन्होंने चलाया था राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम। क्या चलाया था, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम और ग्रामीण श्रम शक्ति कार्यक्रम। ये अलग अलग कार्यक्रम आपके चलाए गए थे उन्नीस सौ अस्सी से पचासी के बीच में। ठीक है सर। एक आपका ट्राई सेम आपका है, एक ट्राइसेम आपका क्या है, वो भी आपका चलाया गया था आ, इसी रोजगार के लिए। क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, training of rural training of rural youth for self employment, मतलब उनको एम्प्लॉयमेंट देने के लिए ये कार्यक्रम चलाए गए थे। क्या इसकी देखो ट्राइसेम की बड़ी आपकी क्या है फुल फॉर्म पूछ ली जाती है ट्राइसेम की, तो इसको आप जरूर याद रखना। क्या है, training for rural youth for self employment. कैसे याद रखना, देखो टी से तो आपका क्या हो गया, ट्राई हो गया, और यहाँ पे आर है तो आपका रूरल हो गया, बाई है तो आपका यूथ हो गया। अब आज लास्ट में आपका क्या है, एस ई एम, सेम, मतलब क्या हो गया सेल्फ, और ई एम से क्या हो गया एम्प्लॉयमेंट। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, training for training of rural youth for self employment. एक और कार्यक्रम चलाया गया था D W C D W C R A, women के लिए चलाया गया था, development of women and children and in rural areas. ग्रामीण एरियाज में महिलाओं और बच्चों का विकास के लिए ये कार्यक्रम चलाया गया था। और पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को छह बैंकों का और राष्ट्रीयकरण किया गया था, जिनकी वैल्यू दो सौ करोड़ हुआ करती थी। मतलब जिनके पास दो सौ करोड़ की कैपिटल होती थी उनका क्या किया गया, राष्ट्रीयकरण किया गया। और इसी टाइम पे आपका क्या हुआ था, उन्नीस सौ बयासी में बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को नाबार्ड की स्थापना की गई। और नाबार्ड की सिफारिश किसने की थी, शिवरमन समिति ने, शिवरमन समिति ने। और इसका मुख्यालय आपका मुंबई में है। एग्जिम बैंक की भी इसी टाइम पे आई थी उन्नीस सौ बयासी में, इसका भी मुख्यालय आपका मुंबई में ही है। इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को पी एम इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई। पी एम इंदिरा गांधी की जब हत्या कर दी गई तब जाके पी एम कौन बने थे, पी एम बने थे आपके राजीव गांधी, जो उन्नीस सौ चौरासी से लेके उन्नीस सौ नवासी तक राजीव गांधी क्या रहे, पी एम रहे थे। और इनकी भी डेथ हो गई, इनकी भी हत्या कर दी गई तेईस मई उन्नीस सौ इक्यानवे को इनकी भी हत्या कर दी गई। तो ये हमने क्या देखा, आज छह योजनाओं को हमने देखा। अब अगली क्लास में हम छह योजनाओं को और पढ़ लेंगे तो हमारी क्लास क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी, yojnayen हमारी कंप्लीट हो जाएंगी। बहुत अच्छे से मैं करा रहा हूँ, तो आपको कैसी लगी क्लास हमको ज़रूर बताइएगा। हमको बहुत अच्छा लगता है जब कोई क्लास के बारे में लिखता है कि sir amazing, sir great, sir बहुत अच्छी, अच्छे अच्छे कमेंट जब मिलते हैं ना पढ़ने को तो दिल गदगद हो जाता है। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना। और पी डी एफ के लिए ये हमारा चैनल है, ये हमारा क्या बोलता हूँ टेलीग्राम चैनल है महान सर के नाम से, इसको ज्वाइन करें। आपको पी डी एफ इसकी जो क्लास वाली है मिलती रहती है। तो ये आप ज़रूर आपका क्या है ये काम आपका कर लेना, इतना तो आप कर ही लें। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।